हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? तो मेरे यहाँ पे बहुत सुंदर रेड रोज़ खिले हुए हैं। आपके यहाँ भी सर्दियों में खिले हुए होंगे और मैं ले जा रही हूँ कड़ी पत्ता। सुबह बच्चों के टिफ़िन की तैयारी हो रही है और मौसम भी बहुत ही अच्छा हो रहा है। सुबह सुबह जनवरी का मंथ है, न्यू ईयर फीलिंग है, पूरा जनवरी हमें न्यू ईयर फीलिंग रहती है। तो मैंने चने बॉईल कर लिए थे, नमक डाल के रात भर सोख किया था और डो भी बना लिया है ब्रेकफास्ट के लिए। बच्चों के लिए मैं हेल्दी लंच देती हूँ क्योंकि सर्दियों में लेट छुट्टी होती है। और स्कूल भी बहुत लेट हो गया टेन ओ क्लॉक का, तो बच्चे आराम से जाते हैं। तो मैंने हल्दी पाउडर ले लिया है चने की ग्रेवी के लिए और धनिया पाउडर दो चम्मच ले लूँगी। तो धनिया ये हमारे सूखे चने बन रहे हैं तो ग्रेवी बहुत अच्छी इसकी सूखे इससे बनती है। और मैंने रेड चिली पाउडर ले लिया, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च मैं ले लूँगी इसमें। दोनों आप जितना तीखा चाहे ले सकते हो। मैं इसमें कुछ भी प्याज लहसुन नहीं डाल रही हूँ। तो मैंने ले लिया है ये गरम मसाला थोड़ा सा। ये तीन चार तरह के मसाले, सूखे सारे मसाले हैं जो भी आपके पास हो ले सकते हो। मैंने थोड़ा सा ले लिया खट्टा टेस्ट देने के लिए अमचूर, जो चने का स्वाद बहुत अच्छा आएगा इससे खट्टा खट्टा और टेस्टी भी लगते हैं। और मैं पानी डाल के थोड़ा सा इसका पेस्ट बना लूँगी। सारे मसाले जो सूखे हैं हमारे। और मैंने ये चने जब हमारे बच जाते हैं तो मैं इनका बहुत अच्छा चाट बनाती हूँ, खीरा टमाटर मिला के सब कुछ इंजॉय करती हूँ। तो मैंने ऑयल ले लिया, ऑयल में मैंने जीरा डाल दिया है, थोड़ी सी हींग डाल दी है ताकि हींग स्वाद अच्छा लगता है और वैसे भी बहुत अच्छी रहती है डाइजेशन के लिए। तो मैंने हींग भी डाल दी है और जीरा हमारा हो चुका है। तो मैंने ये पेस्ट इसमें थोड़ी देर मैं इसको भून लूँगी इसमें। ये हमारा पेस्ट है जो सूखे मसाले थे। अब मैं इसमें डाल दूँगी कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता अगर इस चने में डालोगे और मैं साथ में डालती खसखस, जो बच्चों को पता भी नहीं चलता है और सर्दियों में खसखस बहुत अच्छी रहती है बच्चों को खाने के लिए, किस तरह उनको खिलाया जाए। तो मैं उसी ट्रिक से ये बना रही हूँ सुबह के लंच में टिफ़िन में चने। तो मैंने खसखस भी डाल दी और सारे चने डाल दिए और इसका मैंने पानी निकाला नहीं क्योंकि थोड़ा सा ही पानी था, मैं इसी में पका दूँगी। आप इस पानी को निकाल सकते हो। और मैं, मेरे साथ में चाय की तैयारी हो रही है तो मैं अदरक वाली चाय बनाऊँगी और थोड़ा सा तुलसी पत्ते भी डालूँगी। तो चाय भी साथ साथ बन रही। जब मैं पूरा बच्चों का टिफ़िन बना देती हूँ और पराठे रोटी जो भी बनाना है वो करके तभी मैं चाय पीती हूँ। तो मैंने धनिया डाल दिए, चने हमारे रेडी हो चुके हैं। कितना सुंदर कलर आया है इनका, बहुत सुंदर बने हैं ये। बहुत कम मसाले में ही बहुत अच्छे लगते हैं। तो मेरी साथ में चाय की बच्चों का टिफ़िन विफिन हो चुका है। तो अभी मैं फिर पराठे भी साथ में ही बना रही हूँ। इनके चने एक साथ सब्ज़ी बन जाती है तो एक साथ उनका पराठा बन जाता है। चने के साथ उनको पूड़ी बहुत पसंद है, लेकिन मैं आज पराठा बना रही हूँ। तो ये मैं चाय के साथ ले रही हूँ एक ब्राउन ब्रेड। मैं इसकी तरफ दोनों साइड में घी लगा लूँगी और चाय के साथ मैं चाय खाली पीती नहीं हूँ। तो मैं चाय के साथ कभी पराठा खाती हूँ, कभी एक ब्रेड खाती हूँ, तो कभी टोस्ट खाती हूँ। तो बहुत कुछ ना कुछ चाय के साथ लेना ही पड़ता है, जिससे चाय खाली ना पीनी पड़े। चाय को कभी भी खाली नहीं पीना चाहिए साथ में। उसके साथ नमकीन की बजाय आप कुछ भी ऐसा हल्का फीका या ले सकते हैं या बिस्किट वगैरह ले सकते हैं, कुछ भी, तो वो अच्छा लगेगा थोड़ा। तो मैंने एक चाय बना ली अपने लिए, साथ में ले लिया ब्राउन ब्रेड। तो मैं बच्चों के ये पराठे हैं, ये रेडी हो गए हैं। तो आज मैंने थोड़ा टेन ओ क्लॉक का स्कूल हो गया है तो आराम से बनाने में कोई बनाती रहती हूँ, कोई जल्दी है नहीं, फटाफट बच्चों का सब हो जाता है आराम से। तो फिर मैं उसके बाद करूँगी लंच की तैयारी थोड़े बाद। तो अब बच्चे स्कूल जा रहे हैं, अब मैं कर लेती हूँ लंच की तैयारी। तो लंच में सबको पाव भाजी खानी थी। पाव भाजी में गाजर, शिमला मिर्च, मटर, पत्ता गोभी, फूल गोभी, टमाटर और साथ में है बीट रूट। तो बीट रूट से बहुत सुंदर कलर आता है। आप इस ट्रक से पाव भाजी बनाना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और ज़्यादा मसाले और साथ में लौकी तो इसमें मस्ट है, लौकी और कद्दू ज़रूर इसमें डलता है और बहुत अच्छा लगता है। जितनी भी सारी सब्जियाँ हैं हमें इसमें पाव भाजी में डाल देनी चाहिए और बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, फेवरेट होती है बच्चों की पाव भाजी। तो बीट रूट के साथ मैं ये बनाऊँगी। तो मैंने बीट रूट और लौकी भी इसमें डाल दी, सारी सब्जी काट ली है, चॉप कर ली है बारीक बारीक और सब कुछ मैं इसमें डाल दूँगी कुकर में और थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। और मैंने साथ में नमक और थोड़ी सी हल्दी डाल दी है, इससे बहुत जल्दी गल जाएगी और हल्दी भी साथ में अपना कलर छोड़ देगी और बीट रूट से एकदम रेड पाव भाजी बनेगी। आपको बहुत मसाले नहीं डालने हैं इसमें, मैं कम मसाले में बनाती हूँ और बहुत सुंदर बहुत अच्छा कलर आता है मेरी पाव भाजी का। तो मैंने इसमें पाँच छः सीटी लगा ली हैं और मैं सर से मैं इसको मैश कर लूँगी। ये एकदम मैश हो गया। मेरे में थोड़ा पानी है क्योंकि ये पकाते पकाते थिक हो जाती है। तो मैंने ऑयल ले लिया है, ये मस्टर्ड ऑयल, आप कोई भी ऑयल ले सकते हो, आप घी में भी बना सकते हो, बटर में भी बना सकते हो। तो मैंने जीरा ले लिया है, साथ में जीरा एक आधा चम्मच जीरा ले लिया है और मैं डाल दूँगी थोड़ी सी हींग। और इसमें आप अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, तो मैंने दो प्याज ले ली थी, चॉप कर ली है, तो बारीक बारीक प्याज चॉप करके मैंने इसमें डाल ली है। तो मैं इनको सौटे कर लूँगी, हल्का सा भून लूँगी। फिर उसके बाद प्याज इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तो मैं मटर डाली हूँ और मैं अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को टमाटर के साथ ही पीस लूँगी क्योंकि मैं अलग से पेस्ट नहीं बनाया। टमाटर मैंने अदरक, लहसुन, हरी मिर्च तीनों ही इसमें ऐड कर लिया है और तीनों उनको आराम से ग्राइंड कर लिया है। फिर मैं इसका पेस्ट बना के इसमें डाल दूँगी। तो मैंने सबको डाल दिया और इनका मसाला मैं पका लूँगी, प्याज को और टमाटर को साथ में, तब ये मसाला जब तक तेल नहीं छोड़ जाएगा जब तक मैं ये मसाला पकाती रहूँगी। तो इसमें पाव भाजी में थोड़ा ऑयल ज़्यादा ही डलता है, बटर या घी भी कुछ भी आपको थोड़ा सा ज़्यादा ही डलता है इसमें, तभी इसका अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं इसमें सारे मसाले ऐड करूँगी। तो टमाटर और प्याज की हमारी ग्रेवी है और लहसुन अदरक भी इसी में, और मैंने हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक, नमक मैंने पहले भी डाला था, और मैं धनिया पाउडर डाल दूँगी दो चम्मच। और साथ में ही मैं डाल दूँगी अपना ये कश्मीरी लाल मिर्च है, क्योंकि हरी मिर्च मैं इसमें पहले ही डाली थी। थोड़ी रेड चिली पाउडर है और कश्मीरी दोनों ही मैं इसमें डालूँगी, क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च से इसका बहुत अच्छा कलर आता है पाव भाजी में, और ये तीखी भी नहीं होती है और कलर भी बहुत सुंदर आता है। तो ये मैंने डाल दी कश्मीरी लाल मिर्च और पाव भाजी मसाला इसमें साथ में ही ऐड करूँगी मैं, तो ताकि मसाले हमारे सारे भुन जाए। तो ये है पाव भाजी मसाला एवरेस्ट का। तो ये सारे मैं इसमें मसाला भी डाल दूँगा, सब भुन जाएगा इसमें मसाला, तो बहुत अच्छी खुशबू आएगी। तो मैं थोड़ी देर इसको दो तीन मिनट के लिए इसको ढक के पका लूँगी। और देखो ये तेल छोड़ दिया है और हमारा मसाला रेडी हो चुका है। अब टमाटर को चॉप करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह बनाती हूँ तो बच्चे टमाटर को निकालते नहीं हैं।
तो ये मैंने सारा मसाला हमारा भुन चुका है और मैं डाल दूँगी इसमें सारी अपनी पाव भाजी, जो भी हमारी भाजी मैंने बॉईल की थी। देखो कितना अच्छा कलर आया है, सारा मैश हो गई है सब्ज़ी इसमें। तो हमारी पाव भाजी अभी दस थोड़ी देर के लिए मैं इसको पका लूँगी, दस मिनट के लिए। और हमारी भाजी रेडी हो चुकी है। मैं इसमें डाल दूँगी बारीक चॉप किया हुआ कोरिएंडर। तो सारा मैं बहुत सारा इसमें धनिया डालती हूँ। तो धनिया से ही कितना अच्छा इसका अच्छा लग रहा है। और ऊपर से डाल दूँगी मैं बटर। आपके पास बटर नहीं हो तो आप घी भी डाल सकते हो, तो बहुत टेस्ट आता है इसमें पाव भाजी में। और साथ में ही मैं इसके साथ पाव रेडी करूँगी, जो पाव और भाजी, अब पाव को भी मैं बटर से लगा लूँगी, बटर या घी आपके पास जो भी है। तो मैं इसमें लगा लूँगी बटर। बटर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है पाव का, घी से भी आता है और बटर से तो आता ही आता है, और लेकिन घी से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जब मेरे पास बटर नहीं होता तो मैं घी से ही बनाती हूँ। तो ये हमारे रेड हो चुके हैं। और जब मैं बनाती हूँ तो पाव भाजी और ये थाली रेडी हो चुकी है हमारी। पाव भाजी, बटर, नींबू साथ में ज़रूर लें, प्याज, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये ब्रेड तो बहुत अच्छी पाव भाजी बनी थी, बच्चों ने दो बार खाई थी। Thank you for watching. ऐसे देखते रहें वीडियो।